नमस्कार दोस्तों, नमक हमारे खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ ही साथ ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हम लोग जो रोज़ाना अपने आहार में सफ़ेद नमक का सेवन करते हैं, वो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम करने के साथ ही साथ कई गंभीर बीमारियों का कारण बन सकता है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि बाज़ार में मिलने वाले सफ़ेद नमक जो हम सब रोज़ाना खाते हैं, उसकी जगह पर ऐसा कौन सा नमक का सेवन करना चाहिए जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम करने की बजाय तेज़ी से बढ़ाएगा। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, सेंधा नमक, सेंधा नमक इसे व्रत का नमक, रॉक साल्ट या लाहौरी नमक के नाम से भी जाना जाता है। इसमें पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम की अधिकता होने के कारण ये हमारे स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है और तेज़ी से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मददगार होता है। दोस्तों, सेंधा नमक इसलिए हमारे स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये नमक बिना रिफाइन के तैयार किया जाता है। दोस्तों, इसके सेवन से ब्लड प्रेशर की समस्या में भी फ़ायदा पहुंचता है और साथ ही साथ जिन लोगों को हृदय और किडनी संबंधित परेशानियां होती है उनके लिए भी इस नमक का सेवन रामबाण साबित होता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूं तो आपको तुरंत जानकारी मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।